Hello everyone, welcome to another learning video. In this video हम सीखेंगे कि किस तरीके से line graph और bar graph को डायनामिक तरीके से बनाया जाता है। बड़ी आसानी से आप डाटा को सेलेक्ट करके uh, और ईयर्स को सेलेक्ट करके आप कंपैरिजन कर सकते हैं, ट्रेंड देख सकते हैं और बड़ी आसानी के साथ आप अपने डाटा को प्रेजेंट कर सकते हैं। ये एक तरह का मिनी डैशबोर्ड भी है। तो उम्मीद करता हूँ इसमें आप बहुत सी चीज़ें सीखेंगे कि डाटा में से डाटा को एक्सट्रैक्ट कैसे करते हैं, फिर उसमें से graph को कैसे बनाते हैं। तो शुरू से आखिर तक इस वीडियो को ज़रूर देखें। शुरू करने से पहले सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, बेल आइकन को हिट कर दें। तो आइए शुरू करते हैं। Dynamic line graph और bar graph को बनाने के लिए हमारे पास होना चाहिए सबसे पहले डाटा, और इसको डायनामिक बनाने के लिए हमें एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा डाटा में से डाटा। डाटा में से डाटा को एक्सट्रैक्ट करने के लिए हमें कुछ सपोर्टिंग कॉलम्स और रोज को इस्तेमाल करना होगा, जिसके अंदर हम एंटर करेंगे कुछ कस्टम फॉर्मूलाज, जिसको यूज़ करते हुए हम डाटा में से डाटा को एक्सट्रैक्ट कर लेंगे और फिर उस डाटा को यूज़ करते हुए हम line graph और bar graph बना सकेंगे। तो किस तरीके से हम ये कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। ठीक है, आ, हमारे पास जो करंट डाटा मौजूद है उसमें मौजूद हैं कुछ स्टेट्स और उन स्टेट्स का yearly data, right. For example हमारे पास मौजूद है कैलिफोर्निया, तो California from two thousand twenty one to two thousand twenty six हमने जितने भी सेल्स किए उन सब का डाटा यहाँ मौजूद है। इसी तरह न्यूयॉर्क, फ्यूनिक्स और दूसरे स्टेट्स का भी हमारे पास डाटा यहाँ पे मौजूद है। तो फॉर एग्जांपल हम सेलेक्ट करते हैं न्यूयॉर्क को। तो सबसे पहले हम न्यूयॉर्क को कॉपी करके, ये मेरा सपोर्टिंग एरिया है जहाँ मैं डाटा में से डाटा को एक्सट्रैक्ट करूँगा, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ न्यूयॉर्क। ठीक है, मैंने यहाँ से इसको कॉपी किया और यहाँ पे इस नाम को पेस्ट कर दिया। फिर हमें ये डाटा निकालने के लिए यूज़ करना पड़ेंगे इन तमाम ईयर्स को, तो इसको भी कॉपी कर लेते हैं और पेस्ट कर देते हैं यहाँ। ठीक है, सिंपली इसको कॉपी करें और कंट्रोल we कर दे ताकि फॉर्मेटिंग भी हमारे पास आ जाए। ठीक है, तो अब अगर फॉर एग्जांपल मैं यहाँ न्यूयॉर्क की जगह कैलिफोर्निया कर दूँ तो ये डाटा यहाँ पे जो आए वो खुद ब खुद चेंज हो जाए। ठीक है, तो डाटा में से डाटा को उठाने के लिए तो तो मुझे न्यूयॉर्क के टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का डाटा उठाना है कि जो इस वक्त मेरा ये वाला डाटा है। ठीक है, तो इस डाटा को यहाँ पे लाने के लिए मुझे क्या करना होगा, मुझे यूज़ करना होगा फॉर्मूला इंडेक्स मैच का। ठीक है, इंडेक्स मैच का फॉर्मूला यूज़ करने के लिए मैं इस्तेमाल करूँगा मैच। ठीक है, और मैच कराएंगे हम सबसे पहले कॉलम को, यहाँ जो कि हमारा न्यूयॉर्क है। ठीक है, और फिर कॉमा लगाएंगे, कह रहे हैं आप लुकअप एरे बताएं कि कहाँ है इस न्यूयॉर्क को हमें कहाँ पर ढूंढना है, तो हमने इस न्यूयॉर्क को इस डेटा के अंदर ढूंढना है। ठीक है, और कॉमा लगा दें ज़ीरो, उस डाटा को क्लोज करें, ठीक है। जैसे आप एंटर करेंगे तो आपके पास आया सेवन। इस सेवन का मतलब है कि न्यूयॉर्क हमारे डेटा में सेवन पोजीशन पे अवेलेबल है। हम यहाँ पे नंबर दे देते हैं one two three four five six seven eight, तो आप देख सकते हैं कि सेवन पे मौजूद है न्यूयॉर्क, ठीक है। तो ये हमारे पास डेटा आ गया कि सातवें रो पे, on seventh row the New York is available, right. अब हमने न्यूयॉर्क सेवेंथ रो में जो है वो फर्स्ट कॉलम नहीं बल्कि सेकंड कॉलम का डाटा उठाना है based on this output, right. तो अब हम मैच कराएंगे ट्वेंटी ट्वेंटी वन हमारे डेटा में कौन से रो में मौजूद है, ठीक है। तो अब हम मैच करा लेते हैं, for example match twenty twenty one comma, अब पूछ रहा है कि लुकअप एरे आप कौन से रो के अंदर इसको ढूंढना है, तो मैंने इक्कीस से ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स को सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, और इसको एफ फोर करके फ्रीज कर दिया, कॉमा ज़ीरो, ये हमेशा ज़ीरो ही रहेगा। आपने ब्रैकेट क्लोज करना है, एंटर करेंगे तो ये कह रहा है कि फर्स्ट जो आपने जहाँ से सिलेक्शन स्टार्ट की है, जहाँ से सिलेक्शन स्टार्ट की है उसके फर्स्ट कॉलम में ही वो अवेलेबल है। तो मैं यहाँ पे वन, इसको थोड़ा सा विजिबल कर लेते हैं, two three four five six, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि अगर मैं इसको रन करूँ यहाँ from here to here, one two three four five six, okay. और जो ये फॉर्मूला जो हमने लगाया था इसमें हम न्यूयॉर्क को फ्रीज करेंगे, कॉलम बी को बेसिकली फ्रीज करेंगे, तो कंट्रोल बी, और इसको हम यहाँ से यहाँ तक उठा देंगे। Let me check what went wrong, okay ठीक है, इसमें हमने एक मिस्टेक की है, हम इस डाटा को भी फ्रीज करेंगे क्योंकि हमारा सारा डाटा जो है वो इसी के अंदर मौजूद है। तो इसको भी आपने एफ फोर करके फ्रीज कर लेना है। सेवेंथ रो आ गई आपके पास और आपने डाटा सेलेक्ट किया तो तो टू थाउजेंड सेवेंथ रो की कॉलम नंबर तीन में टू थाउजेंड थर्टीन है। So this is the seventh row and this is the third column two thousand thirteen of course, ठीक है। तो तीसरा जो काम आपने करना है, अब आपने इस एक्चुअल वैल्यूज को उठाना है। इस एक्चुअल वैल्यूज को उठाने के लिए आप जो फॉर्मूला यूज करेंगे वो हमारे पास है इंडेक्स का फॉर्मूला, ठीक है। इंडेक्स पूछता है आपका एरे क्या है, आपका डाटा कहाँ है, तो मेरा डाटा जो है वो इस बॉडी के अंदर मौजूद है, ठीक है। आपने इसको फ्रीज कर लेना है। फिर वो पूछ रहा है कि आपकी रो नंबर कौन सी है, मैं कह रहा हूँ मेरा रो नंबर जो है वो ये है जो मैंने अभी कैलकुलेट किया, कॉमा। फिर वो कह रहा है कि आपका कॉलम नंबर कौन सा है, कॉलम नंबर मेरा वन है जो मैंने यहाँ कैलकुलेट किया। आपने ब्रैकेट क्लोज करना है तो आप देख सकते हैं कि सेवन थ्री फाइव सिक्स आपके पास आ गया। सिमिलरली अगर मैं इसको यहाँ से यहाँ तक रन कर दूँ तो ये पूरी रो जो है मेरे पास उठ के यहाँ पे आ गई, जिसको मैं कॉमा और ब्रैकेट जीरो डेसिमल जीरो करके रिफॉर्मेट कर सकता हूँ, ठीक है।
अब आप देख सकते हैं कि हमने सपोर्टिंग के लिए तीन तीन लाइनें इस्तेमाल कर ली। मैं चाह रहा हूँ तीन लाइनें यूज़ ना करूँ, बस एक ही जगह सब कुछ आ जाए। तो जहाँ मैंने सी सिक्सटीन लिखा है, सी सिक्सटीन में मैंने इसको रेफरेंस किया है, तो जो फार्मूला मैंने यहाँ बनाया एग्जैक्टली वही फार्मूला कॉपी करके मैं यहाँ डाल दूंगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप सीख जाएंगे कि इंडेक्स मैच को किस तरह तोड़ के कस्टमाइज तरीके से भले बनाया जाता है और फिर उसको एक साथ मर्ज कर दिया जाता है। तो आपने उस फार्मूला को कॉपी किया, यहाँ कंट्रोल we कर दिया, एंटर कर दिया, ठीक है। सिमिलरली आपने यहाँ पे सी सेवनटीन को रेफरेंस किया हुआ है, तो सी सेवनटीन में आप शुरू का इक्वल नहीं लेंगे, बाकी तमाम डाटा को आप कट कर लें, इक्वल को डिलीट कर दें और यहाँ आके इस सी सेवनटीन के ऊपर पेस्ट कर दें। तो ये आपने एक बड़ा लंबा चौड़ा कस्टमाइज फार्मूला बड़ा आसानी से तैयार कर लिया। फार्मूला को फाइल पहले ब्रेक करके बनाया और फिर उसको मर्ज कर दिया। तो आपने सिंपली इसको कॉपी किया और यहाँ आके कंट्रोल we करके पेस्ट कर दिया। अब हमें इस डाटा की नीड नहीं रही, तो हमारे पास ये डाटा आ गया क्योंकि हमने तमाम फार्मूला उसके अंदर ही क्रिएट कर दिए। सिंपली आप अब ये करेंगे कि इस डाटा को कट करें और इसको इसकी सही जगह जो यहाँ पे इस लाइन में रख दें। तो अब आप देख सकते हैं अगर मैं इसको कॉपी करके न्यूयॉर्क की जगह एरिजोना डाल दूँ तो मेरा डाटा यहाँ पे चेंज हो गया और वो एरिजोना के डाटा पे तब्दील हो गया। अब ऑब्वियसली ये आसान तो नहीं है क्या मैं बार बार जो है वो क्या कहते हैं इसको कॉपी करूं, पेस्ट करूं वगैरह, ठीक है। तो इसके लिए हम इसका क्या हल निकालेंगे वो मैं आपको आगे ज़रूर दिखाऊंगा, ठीक है। तो अब हमारे पास डाटा तैयार हो चुका है bar graph के लिए, ठीक है। bar graph के लिए हमारे पास डाटा रेडी हो चुका है, सॉरी line graph के लिए हमारे पास डाटा रेडी हो चुका है। line graph हम कब यूज़ करते हैं? line graph हम तब यूज़ करते हैं जब हमें ट्रेंड दिखाना हो कि ट्रेंड किस डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। तो two thousand twenty one, then two thousand twenty two, three four five six, तो ये हमारे पास एक ट्रेंड है, ये डाटा एक ट्रेंड की सूरत में मौजूद है। सिमिलरली जो हमारा क्या कहते हैं bar graph है वो इस्तेमाल होता है जब हमें कंपैरिजन करना होता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम मुख्तलिफ स्टेट्स में देखना चाह रहे हैं कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन में क्या परफॉर्मेंस रही, तो उस सूरत में हम bar graph यूज़ करते हैं। तो आपने हमेशा याद रखना है, कल कल आपसे इंटरव्यू में पूछा जाए कि line graph और bar graph कब यूज़ किए जाते हैं, तो आप हमेशा यही कहेंगे कि line graph are use to present the trend while the bar graph is used to present the comparison, ठीक है। uh, तो ये हमने डाटा बना लिया है फॉर line graph purpose.
ठीक है, अब हम डाटा बनाएंगे, अब हम डाटा बनाएंगे bar graph पर्पस के लिए। हमने इस वक्त डाटा अपना हॉरिजॉन्टली बनाया है, bar graph क्योंकि कंपैरिजन है, तमाम स्टेट का डाटा वहाँ प्रेजेंट होना ज़रूरी है। तो अब जो हमारा डाटा होगा वो वर्टिकल फॉर्म में होगा। तो हम जहाँ हमने पहले तमाम ईयर्स कॉपी किए थे, अब हम तमाम स्टेट्स को कॉपी कर लेंगे, ठीक है। और लेट से हम इस डाटा को यहाँ पे रख लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टू थाउजेंड ट्वेंटी टू। तो मैं चाह रहा हूँ कि जब मैं यहाँ पे टू थाउजेंड ट्वेंटी टू लिखूँ तो मेरा तमाम डाटा यहाँ पे इन मुख्तलिफ स्टेट्स का प्रेजेंट हो जाए। इसको प्रेजेंट करने का तरीक़ेकार क्या होगा, इसके लिए अगेन हमें कस्टम फार्मूला बनाना होगा। और कस्टम फार्मूला किस तरीके से बनाया जाएगा, बिल्कुल इसी तरीके से बनाया जाएगा, लेकिन ऑफ कोर्स अब की बार जो है वो रो आपका कॉलम हो जाएगा और कॉलम जो है वो रो हो जाएगा। किस तरीके से, ये मैं अब आपको दिखाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले हमें वही मैच करवाना है कि हमारा ये जो स्टेट्स है वो हमारे डाटा में किस पोजीशन पे मौजूद है। तो सबसे पहले हम मैच का फॉर्मूला लगा लेते हैं और मैच में हम हमारे स्टेट को रेफरेंस करेंगे, ठीक है। और इस अब की बार जो हम फ्रीज करेंगे वो कॉलम नंबर जे को फ्रीज करेंगे, ठीक है। सिर्फ जे से पहले डॉलर लगेगा, कॉमा। आपका लुकअप एरे क्या है, लुकअप एरे मेरा ये स्टेट्स हैं, राइट। इस पूरे डेटा को आप एफ फोर की मदद से फ्रीज कर लेंगे, तमाम के पहले डॉलर्स लग जाएगा। फिर कॉमा लगाएं, सॉरी कॉमा मैंने यहाँ ज़्यादा लगा दिया, कॉमा लगा के इसको ज़ीरो करें, ब्रैकेट क्लोज करें, ठीक है। तो आपके पास यहाँ पे वन आ गया कि ये स्टेट आपके पास वन पोजीशन पे ही मौजूद है। आप इसको कॉपी टू डाउन कर लें, ठीक है। अब मुझे देखना है कि मेरा जो स्टेट है, ठीक है, सॉरी मेरा जो ईयर है वो किस पोजीशन पे मौजूद है। तो अगेन अब की बार मैं मैच करूँगा इस सेल को और इस कंप्लीट सेल को मैं फ्रीज कर दूंगा, क्योंकि अब मैंने मजीद ईयर्स को एक्सट्रैक्ट नहीं करना, सिर्फ बाईस को एक्सट्रैक्ट करना है। फिर मैं तेईस करूंगा, खुद ब खुद ये रो चेंज हो जाएगी। Comma lookup array, lookup array हमारे पास जो है वो ये मौजूद है, इसको आप फ्रीज कर लें और इसको कॉमा लगा के फिर ये हमेशा ज़ीरो ही रहेगा, चाहे आप चाहे आप रो में इसको सर्च करें या कॉलम में सर्च करें, हमेशा एंड में कॉमा ज़ीरो ही आएगा। तो ये कह रहा है कि आपके डेटा में ट्वेंटी ट्वेंटी टू जो है वो सेकंड पोजीशन पे मौजूद है। तो अगर मैं टू ज़ीरो टू थ्री कर दूं तो ये ऑटोमेटिकली थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो इसको कॉपी करके हम डाउन कर लेंगे, इसको अगेन मैं ट्वेंटी ट्वेंटी टू रख दूँगा, ठीक है। अब मुझे मेरा ये स्टेट्स की जो वैल्यूज़ हैं, यानी ये तमाम वैल्यूज़ जो हैं ये एक्सट्रैक्ट करके यहाँ पे लानी है, ठीक है। इन तमाम वैल्यूज़ को अब मुझे एक्सट्रैक्ट करके यहाँ पे लेके आना है और उसको लाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, उसको लाने के लिए मुझे ये करना पड़ेगा, मैच और सॉरी इंडेक्स, ठीक है। पूछ रहा है आपका एरे कौन सा है, मेरा एरे अगेन ये वाला सेल है, मीन्स ये तमाम डाटा में जो मेरा है वो मैं अगेन सेलेक्ट कर लूँगा। अब की बार वो पूछ रहा है आपकी रो कौन सी है, राइट। तो रो ऑलवेज मेरी स्टेट वाली रो है, तो उसका रेफरेंस जो है वो एल फाइव है, ठीक है। और फिर कॉमा लगाया और वो आपसे पूछा आपका कॉलम कौन सा है, और कॉलम मेरा जो है उसके बराबर वाला सेल है जो कि ईयर्स में है, ब्रैकेट क्लोज एंटर। तो ये आ गया एट सेवन नाइन सेवन। तो एट सेवन नाइन सेवन अब मेरे पास यहाँ पे मौजूद आ चुका है। इसको रिफॉर्मेट कर लेते हैं, ठीक है। अगेन वही बात है कि हमने इसको रेफरेंस दिया, हम इसको रिप्लिकेट भी कर सकते हैं, या तो हम चाहें तो इन कॉलम्स को हाइड भी कर सकते हैं अगर आप इसको डिफिकल्ट नहीं बनाना चाह रहे, तमाम चीज़ों को सेपरेट रखना चाह रहे हैं। बट मैं यही सजेस्ट करूँगा कि अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो चुकी है तो आप इसको एक ही फार्मूले में यूज़ करेंगे, ना कि सपोर्टिंग फार्मूलाज मतलब सपोर्टिंग कॉलम ज़्यादा यूज़ करें, वरना आपको बार बार जो है ना चीज़ें एक एक जगह जाके देखना पड़ेगा, ठीक है। बट अगर आप बिगिनर्स हैं तो फिर डेफिनेटली आप इसको अलग अलग रखें, क्योंकि इससे आपको देखने में आसानी होगी कि कहाँ क्या मिस्टेक हो रही है, किस फॉर्मूले में क्या मिस्टेक हो रही है, ठीक है। तो मैं अभी इसको मर्ज कर देता हूँ, ठीक है। मैंने जो एल फाइव को जो रेफरेंस दिया है तो एल फाइव में मेरा ये फॉर्मूला है, इसको मैं कट कर लेता हूँ और यहाँ आके पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है, और एंटर कर लेते हैं। और जहाँ मैंने एम फाइव का रेफरेंस दिया है, एम सिक्स का, यहाँ एम फाइव आना चाहिए था बेसिकली, देखिए ये मैंने मिस्टेक थी, मैंने पकड़ ली, ठीक है। इसको एंटर करते हैं तो एट सेवन नाइन सेवन, ठीक है। अब आप इसको डाउन टू अर्थ कर लें तो one four four eight zero, और ये देख सकते हैं तमाम का तमाम डाटा यहाँ पे आ गया। तो अब आप इसको टू ज़ीरो टू थ्री करें तो ये चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे हमने बना ली एक supporting data for bar graph, for bar graph purpose और for line graph purpose, right. <clears throat> तो अब मैं ये करता हूँ कि ऑब्वियसली थोड़ी सी अच्छी प्रेजेंटेशन के लिए, ठीक है, इसके आगे का हिस्सा थोड़ा यूज़ करते हैं, ठीक है। आ, पहले bar graph को बना लेते हैं, bar graph पहले line graph को बना लेते हैं। line graph को बनाने के लिए जो हमें करना होगा, हम इस टेबल को सेलेक्ट कर लेंगे, इंसर्ट में जाएंगे। इंसर्ट में जाने के बाद हम जो है ये हमारे जो bar graph आ रहे हैं टू डी कॉलम्स, राइट। अच्छा अच्छा जो bar graph होते हैं और टू डी कॉलम्स होते हैं उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। जैसे मैं ऑल चार्ट में गया रिकमेंडेड graph के बाद जो bar graph है वो हमारे पास वर्टिकल फॉर्म में आते हैं। अक्सर in two D forms columns जो हमारे होते हैं इनको भी हम bar graph ही कहते हैं। तो ये जो है कंपैरिजन पर्पस के लिए बहुत अच्छे होते हैं, ठीक है। लेकिन फिलहाल हमें जो है वो line graph यूज़ करना है, तो हम लाइन में जाते हैं, ठीक है। लाइन में हमारे पास डिफरेंट फॉर्मेटिंग अवेलेबल है, आप देख सकते हैं, जिसमें हमारे पास मार्कर्स भी लगे होंगे और एक सिंपल line graph होगा। तो खैर हम मार्कर लाइन विथ मार्कर वाला जो graph है उसको सेलेक्ट कर लेते हैं, प्रेस ओके कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो है वो एक line graph आ गया, ठीक है। अब अगर फॉर एग्जांपल मैं इसको फीनिक्स कर देता हूँ एरिजोना से, तो आप देख सकते हैं मेरा डेटा ऑटोमेटिकली चेंज हो गया। सिमिलरली bar graph में हम इस डाटा को सिलेक्ट कर लेंगे और इंसर्ट में जाएंगे। इंसर्ट में जाने के बाद रिकमेंडेड graph पे क्लिक करेंगे, फिर ऑल चार्ट पे आएंगे और यहाँ पे आने के बाद एक तो हमारे पास ये ऑप्शन मौजूद है कि हम इस तरीके से डाटा को दिखाएं, एक ऑप्शन हमारे पास इस तरीके से हम कॉलम्स में दिखाएं। I think columns is more better, तो आप इसको कॉलम्स में लेके जो है ना प्रेस ओके कर लें, ठीक है। और यहाँ पे आप देखते हैं स्टेट्स कंपैरिजन, ओके, दोनों के अलाइनमेंट हम एक जैसी कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारे पास line graph bar graph आ गया। हम चाहे तो इसमें इस जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये प्लस का साइन आपको नजर आएगा। इसके ऊपर आप क्लिक करें और इसमें आप क्लिक करते हैं डेटा लेबल्स के ऊपर, राइट। और डेटा लेबल्स के आगे जो bar आ रही है उसमें आप इसको अबव कर लें ताकि ये थोड़ा सा ऊपर आ जाए। फिर आप इसके ऊपर क्लिक करके थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड दें ताकि वैल्यूज़ विजिबल हो जाएं। सिमिलरली यही काम जो है वो आप इसके अंदर भी कर सकते हैं कि ऐड लेबल्स करें और उसके बाद आप इसको आउटसाइड एंड कर दें और इसके ऊपर क्लिक करके आप इसके ऊपर कलर्स दे दें, ठीक है। आ, इनके अलाइनमेंट को थोड़ा सा हम मैच करा लेते हैं, ठीक है। पीछे जो ग्रिड लाइंस आ रही हैं इसको हटाने के लिए आप व्यू में जाएं और ग्रिड लाइन रिमूव कर दें, ठीक है। अब प्रॉब्लम ये है कि हर कोई यहाँ के बार बार इसको कॉपी पेस्ट तो नहीं करेगा, तो because ये तो एक आइडियल सिचुएशन नहीं है। तो इसके लिए तरीक़ेकार ये होगा कि हम इसको थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम ऑप्शन दे देते हैं स्टेट और यहाँ ऑप्शन दे देते हैं ईयर, ठीक है। या इसको ऑप्शन यहाँ पे हम दे देते हैं ईयर। स्टेट में जाने के बाद जो हमारे पास यहाँ पे जो सेल है, राइट, इसको हम मर्ज कर लेते हैं ताकि डाटा थोड़ा सा मोर विजिबल दिखे। इस पर ग्रिड लाइन दे देते हैं। सिमिलरली यहाँ पे इन दो को भी हम ग्रिड लाइन देते हैं। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इस फिनिक्स को कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर रहा हूँ और अपने इस सेल को लिंक कर रहा हूँ इसके साथ, ठीक है। तो अब मैं जो भी यहाँ चेंजेस करूँगा वो चेंजेस का इम्पैक्ट वहाँ पे लिंक हो गया। सिमिलरली इस सेल को मैं लिंक कर रहा हूँ इसके साथ, तो अब अगर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में यहाँ लिखूँगा तो ये डाटा यहाँ पे आ गया। अब मैंने यहाँ पे देना है एक ड्रॉप डाउन, ठीक है, यहाँ पे देना है एक ड्रॉप डाउन और इसको हम कुछ कलर्स कर लेते हैं ताकि चीज़ें और विजिबल रहे, ठीक है।
तो आपने इस सेल के ऊपर सेल रखना है, ठीक है, और फिर आपने डाटा में जाना है। डाटा में जाने के बाद डाटा वैलिडेशन, फिर डाटा वैलिडेशन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ क्लिक करेंगे यहाँ पे लिस्ट पे। लिस्ट करने के बाद वो आपसे पूछ रहा है सोर्स कौन सी है, तो सोर्स में आपने इन तमाम स्टेट्स को सेलेक्ट कर लेना है और प्रेस ओके कर लेना है। तो अब हमारे पास ये लिस्ट आ गई ड्रॉप डाउन। सिमिलरली हम जब यहाँ पे जाएंगे, इस सेल के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद डाटा वैलिडेशन में जाएंगे, डाटा वैलिडेशन के बाद लिस्ट पे क्लिक करेंगे और फिर आप सोर्स पे क्लिक करने के बाद इन तमाम ईयर्स को सेलेक्ट कर लेंगे और प्रेस ओके कर देंगे। तो आपके पास लिस्ट आ गई तमाम ईयर्स की। तो अब अगर फॉर एग्जांपल मैं डाटा देखना चाह रहा हूँ अलास्का का, तो ये मेरे पास अलास्का का डाटा एक डायनामिक डायनामेटिक फॉर्म में अवेलेबल है। सिमिलरली मैं डाटा देखना चाह रहा हूँ टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का, टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का, तो इसको जो है अब मुझे इस डाटा में कहीं पता नहीं चल रहा कि ये टू थाउजेंड ट्वेंटी वन है ट्वेंटी टू है। तो हमने करना ये कि मैं चाह रहा हूँ कि यहाँ पे ये नज़र आ जाए, तो आप करेंगे कि इसके ऊपर क्लिक करें, ठीक है, इस सेल इस बॉर्डर के ऊपर आपने क्लिक करना है, फिर आपने इस bar पे क्लिक करना है। जब आपने bar पे क्लिक किया फिर आपने इक्वल का साइन लगाना है, इस सेल पे क्लिक करना है, एंटर कर देना। तो आप देख रहे हैं कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन यहाँ पे है। बेसिकली आपने graph के अंदर लिंक लगा लिया। अब हुआ ये कि आप जब आप इसको ट्वेंटी ट्वेंटी टू करेंगे तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू का कंपैरिजन, ट्वेंटी थ्री का कंपैरिजन, ट्वेंटी फाइव का कंपैरिजन, तो मीन्स तमाम ईयर्स का कंपैरिजन जो है अब आप इजीली देख सकते हैं सिंपली इस सिलेक्शन के थ्रू, ठीक है। इसी तरह आप किसी भी स्टेट को सिलेक्ट करके देख सकते हैं। uh, जो डाटा हमने एज अ वर्किंग यूज़ किया है इसको आप हाइड नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आप इसको हाइड करेंगे तो डाटा छुप जाएगा, क्योंकि ये एक्सेल का एक ड्रॉबैक है। तो बेसिकली आप इस डाटा को या तो किसी और शीट के अंदर कट पेस्ट कर दें, या तो इसको विजिबल रहने दें, या इसका एक दूसरे मैं आपको ट्रिक बताता हूँ, अगर उस ट्रिक पे आप अमल करेंगे तो आपका मसला हल हो जाएगा इसको डाटा को हाइड करने के लिए। और ये ऐसी ट्रिक है कि शायद ही कोई आपको बताए, तो गौर से देखिएगा। आप बेसिकली ये करें कि इसको इसकी बॉर्डर्स पहले ख़त्म कर दें, ठीक है। ये देखें मैंने इन सब की बॉर्डर्स ख़त्म कर दी। बॉर्डर्स ख़त्म करने के बाद आप करें क्या कि इसको सेलेक्ट करें। आप देखिए मेरा बैकग्राउंड वाइट है, तो मैंने इसको सेलेक्ट किया और इसका कलर भी वाइट कर दिया। सिमिलरली इसको सेलेक्ट किया, इसका कलर भी वाइट कर दिया। अब डाटा वहाँ ज़रूर मौजूद है बट कोई उसको देख नहीं सकता, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है वो बड़ी आसानी से एक डायनामिक डाटा को बना सकते हैं, ठीक है, graphs को बना सकते हैं, लाइन graphs को। अब आप देख सकते हैं कि ये लाइन graph जो हमें ट्रेंड बता रहा है कि इक्कीस में यह सूरत हाल थी, बाईस में ये हुआ, तेईस में हम ड्रॉप हो गए, चौबीस में इंक्रीज करना शुरू किया और छब्बीस में आके स्टेबल हो गए, ठीक है। तो line graphs are best for the trend purpose. और bar graph जो है वो हमें देखें ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में कंपेरिजन बता रहा है कि इस स्टेट के ये हालत है, इस स्टेट की ये हालत है, इस स्टेट की ये हालत है। अच्छा, इसमें एक थोड़ी सी मिस्टेक हुई हमसे, आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी ट्वेंटी फोर भी यहाँ पे आ गया, हम करते हैं कि दोबारा इस डेटा को सेलेक्ट करते हैं, सेलेक्ट करने के बाद इसको ब्लैक करते हैं, इसके ऊपर क्लिक करते हैं और आप देखें हमने ये स्टेट चौबीस भी सेलेक्ट कर लिया, तभी यहाँ पे स्टेट चौबीस आ रहा है। तो इस डेटा को सेलेक्ट डेटा में जाते हैं और इस लाइन नंबर फोर को हम लाइन नंबर फाइव से स्टार्ट करा के प्रेस ओके कर देते हैं, तो हमारा वो मसला भी हल हो गया। दोबारा इसको सेलेक्ट करके हम वाइट कर देते हैं। तो इस तरीके से आपने बड़ी आसानी से जो है वो डायनामिक ग्राफ्स बना लिए। अगर कोई चीज़ समझ नहीं आई हो तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइए। पेज को लाइक करें, शेयर करें, फेसबुक पेज को लाइक करें, ठीक है, मेरी वेबसाइट को विज़िट करें। अगर कोई क्वेश्चन हो तो इनबॉक्स करें, मैसेज करें। आ,